तो यहां क्या है कि यह पूरा का पूरा खेल जह वह आस्थापना विभाव का है। सिर्फ अयुक्ति इसमें दोशी नहीं है। इसमें आस्थापना विभाव जो पूरा का पूरा दोशी है। जिस कर्मचारी का फरिश्ट लिपिक होते हुए तीन साल या चार साल गुजरे हैं। उनको कर अधिक्षक बनाकर उनको दस हजार या बीस हजार पगार जो है उनकी बड़ा देने की मांजेते देना हैं। कहां तक जाई है। महानगरपाले का अधिकारी कर्मचारी जब उनकी प्रदोन्ति होती है तो अटोमेटिकली उनका पे बढ़ता है। और एक तरफ उनके उनको एक्स्ट्रा बेनिफिट दिया जा रहा है सब हो सकते हैं। और दूसरी तरफ जो लिपिक 20 सालों से कारिदत है उनको वरिष्ट लिपिक भी नहीं बना जाके उनके साथ में अन्याय हो रहा है। तो यह गलब चीज़े इस तरह का जो है उन्याय सबको मिलना जाए। नमस्कार दोस्तों मैं हूँ यूसुफ लिए आप देख रहे हैं स्टेफ ने उतलाई हूँ। आईए देखते हैं आज की खास खबर। दोस्तों आज बात करेंगे वसे विरार महानगरपाली का एक ये दो अहम मुद्दों पर। एक मुद्दा है वसे विरार महानगरपाली का में कर्मचारियों की पद्वन्नति का और दूसरा मुद्दा है वसे विरार महानगरपाली का चुनाओ के आने वाले चुनाओ के लिए जो प्रभात की रचना हुई उन दोनों उस मुद्दे पर। तो मैं पेले बात करता हूं वसवीरार, महानगर पाली का में पदम्नत जोूई कर्मचरयों की उस पर बात करना चाहूँँ रहासल महानगर पाली का में डिसमबर महीने में एक आदेश निगला था उस आदेश में गुंसाट लोग को वरिष्ट लिपिक से पदम्नत करके उनका प्रोमोशन करके उनको अधिक्षक सुप्रिंटेंड बनाया गया था प्रक्रिया है और कर्मचारी अधिकारी जब काम करते तो उनको वरिष्टा के आधार पर बदनती मिलती है मिलनी ही चाहिए इससे को को आपत्ती नहीं होगी लेकिन यहां भी आपत्ती डर्ज की जा रही है इसलिए यह मुद्दा बड़ा हो जा दरसल लगबग दो साल के कारेकाल में है जो एक्स आयुक थे गंगादरन डी उनसे हर कोई नाराज था लेकिन यह जाते जाते इन्होंने यह जो कांकि इससे कंचरी जो कुछ कंचरी नाराज थे अभी और भी ज्यादा नाराज की उनमें दिखाई दे रही है हाला कि वो चले गए लेकिन फिर भी अभी भी वो गुद्दा तो महानगरपालिका को ही समान ना है दरसल इसमें मामला यह कि दिसंबर के पहले नुवंबर में महानगरपालिका ने एक आदेश निकाला था जो आप इस्क्रीन पर देख सकते हो इस आदेश अंतरगत महानगरपालिका उपायुत के दस्तरगत से यह आदेश था शंकर खंदारे जो अस्थापना के उपायुत थे अस्थापना दिल की अधिकारी को मुख्या को कहा था कि आपको इदर जो-जो कर्मचारी है लिपी ग्रहने दो वरिष्ट लिपी ग्रहने दो जो भी अधिक्षक कर अधिक्षक उन सब की seniority का लिष्ट बनाने के लिए उनका डेटा जो है एक महिने के दर्मियान एक महिने की पितर महानगरपाली का मुख्याले में सर्विण करें इन्होंने ये मांगा था प्रभाग ने क्या दिया नहीं दिया उसका अभी में बात नहीं करता हूं मैं बात करूंगा अभी उसके बाद में प्रमोशन हुआ जो दिसंबर महिने में जा आदेश निकला उसमें गुंसाड वरिश लिपिक का प्रमोशन हुआ उसमें जो अभी विरोथ कुछ असंतोष सामने आया है वह असंतोष ऐसा है कि वरिष्टता जो सूची तयार होती है उसका क्राइटर्य होता है नियम होता है कुछ यहां ऐसा देखने में आया है अभी डेटा आमने मंगाया है डेटा आने में समय लगेगा फिर भी विश्वस शुत्रों का ये कहना है कि कुछ ऐसे वरिष्ट लिपिक है जिनको वरिष्ट लिपिक पर पद्वनत हुए खलित तीन या चार सा हुए थे उनको सुप्रिंटेंड बना दिया गया है यानि कि सुप्रिंटेंड बना दिया गया है उनको प्रमोशन दिया गया है वो कानूनन कह ही पर जाईज नहीं पो एक वरिष्ट लिपिक को कम से कम 10 साल वरिष्ट लिपिक के अगपद पर काम करने के बाद में पदून्रती दी जानी चाहिए यह कानून और शाषण निर्णे बोलता है लेकिन यहां पर शाषण निर्णे के विरुद में ऐसे कुछ कर्म लेकिन उसके पहले नगर परिशेट से वह स्थाई कर्मचारी है 20 साल होने के बावजूद भी उनको वरिष्ट लिपिक में पदोन्ती नहीं दे गई बहुत से लोग है अभी जो सामने नहीं आना चाहते क्योंकि उनकी अपनी लिमिटेशन है बहुत से कर्मचारी वर्गे जो आप कहीं न कहीं अपने आप में असंतुष्ट है लेकिन यह बात उठाने से ड़ते हैं फिर भी आज एक पोस्ट शोशल मीडिया पर वाइरल हो रही और उस पोस्ट में कहीं न कहीं संतोष्ट का जिक्र किया जा रहा है वो पोस्ट आप देख सकते हैं इस स्क्रीन पर आप देख पाएंगे मराटी में कि पोस्ट है तो इसमें यहीं लिखा हुआ है कि किस तरह से मानगर पालिका में अस्थावत में विभाग में चल रहा है उसका जिक्र उन्होंने लिखने वाले जो भी है, उन्होंने लिखा है, उन्होंने किया है, अब रही बात जो मैं बात कर रहा था, आईट गंगादरन डी की, गंगादरन डी जो है उन्होंने सिगनेचर किये, वो आयुक थे, उनका पावर था, उन्होंने दिया, लेकिन क्या उनको इस सब चीज की जानकारी खुद बाखुद होती है तो नहीं इसका जवाब है कि उनको उनके अधिनस्त कर्मचारी जो डिपार्डमेंट समालते है अस्थापना डिपार्डमेंट देखने वाले अस्थापना विभाग देखने वाले कर्मचारी वही उनको सिफारिश कर कि यहां कि कि यह पूरा का पूरा जो है वह आस्टापना विभाब का है थिर्फ अधिक्षा बनाकर उनको 10dy या बीस हजार पगार जो है उनकी बड़ा देने की मांज़ेते देना है कहां तक जाई जी महानगरपाले का अधिकारी कर्मचारी जब उनकी प्रदोन्नती होती है तो उनका पे बढ़ता है और एक तरफ उनको एक्स्ट्रा बेनिफिट दिया जा रहा है सब हो सकते हैं और दूसरी तरफ जो लिपिक 20 सालों से कारिदत है उनको वरिष लिपिक भी नहीं बना जाके उनके साथ में अन्याय हो रहा है तो यह गलर चीज़े इस तरह का जो है उन्या सबको मिलना चाहिए या तो फिर ऐसा है कि गिने चुने लोगों को किसी एक शडियंद्र नहीं बोलूँगा लेकिन गिने चुने लोगों को किसी एक स्पेशल बैनिफिट के तहट इस तरह के फाइदे दिये जाते हैं माइटी मंगया इस चीज़ का उसके बाद में पूरा खुलासा होगा कि इन में से कौन लोग कब से कारियरत है और जब माइटी का जवाब आएगा माइटी दिकार का तब उसका खुलासा और भी करेंगे अब बात करते हम वर्साइविरार महान अगरपाली का चुनाओ का जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है और उस प्रक 42 वाड रने वाले हैं लेकिन अब चुकी महान अगरपाली का ने नक्षा जो है वो प्रसाइद कर दिया है वसे विरा महान अगरपाली का कि अधिनस्त नो प्रभाग समीती वहां पर मुख्याले में सर्जगा पर उन नक्षे को लगा गया है पबलिक जाके वहां विजिट क लगबक तीन वाड एक साथ मिलके एक वाड हुआ है और 42 वाड का फॉर्मेशन हुआ है उसका फॉर्मेशन आप महान अगरपाली का में जाकर देख सकते हो नहीं तो हमने वीडियो में आगे वो भी लगाया हुआ है उसका मैप आप वीडियो में देख सकते हो और आने वाला समय में चब यह प्रक्रिया हो जाएगी इस पे एक मेने का समय अभी हरकती का समय है एक तरिक से नखे हरकती का जो 14 तरिक तक चलनने वाली है उसका मैंने सविस्तार माई वीडियो पहले ही बना चुका हूँ लेकिन फिर भी जानकरे के लिए बता देता हूँ 14 तरीक तक इसको आपत्ती है तो वह दर्च करा सकता है महानगर पालिका के प्रभाग में जाकर मुख्याले में जा सकता है या हर प्रभाग समीति लेवर पर एक चुनाव कक्ष का निर्म यह किया हुआ है उसमें जाकर दे सकता है उसकी जो भी किसी को जो आपती है अपने वार को लेकर उच जा सकते हैं अब इसमें बात करते हैं वाड में वाड राचना के बात क्या लोगों की प्रत्यक्रिया है हाला कि अभी पॉलिटिकल पार्टी से हमने किसी से प्रत्यक्रिया नहीं लिये और बहुत जल्दी लेने वाले हैं लेकिन फिर भी अगर मोटे तोर पर कहा जा तो वसे ही विरार की सबसे एहम political party है वो बोजमिकास अगाडी है तो बोजमिकास अगाडी को इस war formation से शायद मुझे नहीं लगता है कि कुछ उसको दिक्कत होगी क्योंकि उसका water base इतना मजबूत है कि उनको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है उसके अलावा बात करें अगर भाजपा की तो भाजपा का अभी तक कोई इस पर प्रतिक्रा सामने आया नहीं है शायद हो सकता है कि BJP जो है वो समय ले रहे हो इसको war सररचना को देखने का लिए वहीं शिवसेना ने war formation को लेकर कुछ कहा नहीं अभी तक लेकिन दूसरे चैनल पर जैसे शिवसेना तालुका अज्यक्ष का जैसे बयान आया है उसमें उन्होंने ये जुरूर कहा है कि हम अपनी लड़ाई लड़ेंगे और हम सीटे अपनी निकालेंगे ये जीतेंगे उनका अपना आत्मे विश्वास है तो ही वहीं मंसे ने मंसे ने सीधा आरोप लगाते हुए एक पार्टी दुआरा की गई वाड़ रचना बोला है और राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी का अभी तक कुछ इस पर प्रतिक्रिया आया नहीं है अब लोग जो ये पार्टी किस इंतजारम है ये नहीं बूल सकते हैं ये क्या उनकी इसके उपर सोच है क्या उनकी हरकती है ये तो बाद में आने वाले समय में मागो पड़ेगा है पर इसको लेकर कहां तक सहमत है इस वाड रचना को लेकर है और काफी अहम है ये वाड रचना है क्योंकि ये वाड रचना ही जो भोगलिक परिस्थिती है उसको बदर देगी पहले जहां 115 नगर सेवक थे वहाँ अब नगर सेवक 126 होंगे नो बढ़ जाएंगे लेकिन वाड 42 होंगे अब इस वाड फॉर्मेशन का अगर हम फाइदा नफा और उनुत्सां की बात करें तो उसके लिए ये शाषन ने ये निकाला है पैनल सिस्टम तीन नगर सेवक एक वाड में महारा शाषन का ये ओडर है तो शाषन को कुछ अच्छा लगा हुआ उनने निकाला लेकिन जमीन इस तर पर देखा जाए तो कहीं न कहीं इसमें आगे चलकर बहुत अर्चने आने वाली है इससे नकरा नहीं जा सकता क्योंकि एक वाड में एक ही वाड में तो फिर भी कोई विकास का पास कराने के लिए इतना ज़्यादा आपत्ती नहीं होगी परिशानी नहीं होगी लेकिन जब अगर कोई अलग अलग तीनों नगर सबक बैठते है या दो नगर सबक एक पार्टी की है और एक नगर सबक विरोधी पार्टी का है तब मुश्किले होगी विकास के काम अटकेंगे पैनल और इसके अलावाज जो छोटे स्थापत आम लोगों के काम होते हैं वो एक नगर सबक के यहाँ तर जाएगा तो वो उसको दूसरे के माँ बेजेगा वो एरिया मेरा नहीं है आप वहाँ जाओ दूसरा नगर सबक तीसरे के बाद बेजेगा यानि कि आने वाले समय में जो जनता है एक बार नगर सबक चुनने के बाद में उस जनता को नगर सबक के यहाँ चक्कर लगाने होंगे ऐसा हम कह सकते हैं फिर भी अभी शाशन ने कुछ सोचा है और पैनल सिस्टम लागो हुआ है तो किया जहीं कुछ नहीं जा सकता है जो है उसी के उपर करना है देखते हैं कैसा है और क्या रीविव लोगों के इसके उपर आते हैं ये बहुष्षी में महनूप पड़ेगा तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और जैसे कि मैंने आपको मुद्दे की बात बताई जो मसेविरा महानगर पालिका में अन्याए कुछ कर्मचारी वर्ट के साथ में हो रहा है तो ये गलत है अन्याए भी नहीं होना चाहिए तो किसी को एक्स्ट्रा बेनिफिट भी नहीं मिलना चाहिए वो भी गलत है पड़िक का पाईसा है उसको महानगर पालिका बर्बाद है नहीं कर सकती है किसी को बेवज़े जिसका अधिकार नहीं है उसको पैसा दे कर उसको पदमन दिदे कर पैसे की बर्बादी किया जाना भी गलत है इसके उपर मान अगर पालिका को सोचना चाहिए तो दोस्तों आज के लिए इतना ही इस वीडियो को इतना शेर कीजिए ताकि पसे जिना मान अगर पालिका आयुक से पहुंचे और जो पिछले आयुक ने जो गलती की उसमें अगर कहीं कुछ सुधार की जरूरत हो तो जरूर उसको सुधार करे जो लोग बंचित है आज भी जिनको ऐसा लगता है कि हमारे साथ अन्याय हो रहा है उनको कहीं कहीं न्याय मिल पाए और जिनको पदोलनती हो चुकी है नहें हो कम से कम क्यी होती है उनका पन पद बढ़ता है लेकिन उसके लिए क्राइकर्य निया होना चाहिए और नियम को पाला जाना साउय आज के रिए इपना जाना त्युक्त पाल्य एप चैनल से ब्लस दूस्यान्रह अं सेवां से संबंदित विग जापन हें दू मोबाल नमबर 7385952786 अत्वा 773-826-7786 पर संपत करें